नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत किसी भी पदाधिकारी का भ्रष्टाचार, पद के दुरुपयोग या अन्य किसी तरह भ्रष्टाचार को दबाने का कार्य किया जाता है तो उसका खुलासा RTI लगाकर हम लोग कर सकते हैं। यहाँ मैं एक बिहार राज्य के मधेपुरा जिला के पुलिस अधीक्षक के पद के दुरुपयोग और ससमय ठीक से कार्य नहीं करने का खुलासा RTI के माध्यम से किया है। आप लोग भी स्पष्ट इसे देखकर समझ जाएंगे कि बिहार के या अन्य राज्य के अफसर सब मनमानी किस प्रकार किया करते हैं। आप लोग इस चैनल से ज़रूर जुड़े रहें तथा <clears throat> इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। मैं एक दिव्यांग लड़का हूँ, जिस कारण मैंने अपर आयुक्त निःशक्तता बिहार पटना से एक शिकायत किया था, जिस संबंध में <clears throat> उन्होंने, आप लोग डेट ध्यान देखेंगे, ग्यारह दो दो हज़ार बाईस एक सौ पाँच पत्रांक से पुलिस अधीक्षक और जिला पदाधिकारी मधेपुरा को आवश्यक कार्रवाई हेतु निर्देशित किया गया था तथा ससमय जांच रिपोर्ट की मांग की थी, लेकिन मधेपुरा पुलिस अधीक्षक द्वारा ससमय कोई कार्रवाई नहीं की जा रही थी, जिस कारण मैंने अपनी मां के नाम से एक RTI लगाई। आप लोग ध्यान रखेंगे डेट, यह देख लीजिए, पुलिस अधीक्षक का कार्यालय जिला मधेपुरा, नाम है, पूरा पता है। मैंने राज्य आयुक्त निःशक्तता का कार्यालय परिवाद संख्या इतना, पत्रांक इतना, दिनांक इतना से अपर आयुक्त निःशक्तता बिहार पटना द्वारा आवश्यक कार्रवाई हेतु पुलिस अधीक्षक मधेपुरा को निर्देशित किया गया था। प्रति संलग्न है, पुलिस अधीक्षक द्वारा की गई कार्रवाई का दैनिक रिपोर्ट दी जाए कि मैंने मांग किया था। दूसरा, बात पर किए गए आदेश की प्रमाणित छाया प्रति उपलब्ध कराया जाए, इसकी भी मांग की थी। तीसरा, संबंधित संचिका की प्रमाणित छाया प्रति भी जीवन एवं स्वतंत्रता से संबंधित होने के कारण 48 घंटे में <clears throat> शीघ्र उपलब्ध कराया जाए कि मैंने मांग की थी एसपी मधेपुरा से, लेकिन उन्होंने, आप लोग ध्यान रखेंगे कि कब भेजा गया था, ग्यारह दो दो हज़ार बाईस को निःशक्तता आयुक्त पटना से भेजा गया था। मैंने RTI लगाई तीन सात को। इस बीच उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की थी।
इसके बाद उन्होंने ज्ञापांक दो सौ उन्नीस ग्यारह आठ बाईस से मुझे सूचना उपलब्ध करवाया है। तो इसमें आप लोग देखें कि मैंने क्या सूचना मांगा है और उन्होंने क्या जवाब दिया है। वो लिखते हैं, उपयुक्त प्रसंग एवं विषयक संदर्भ में कहना है कि स्पीड पोस्ट संख्या इतना के माध्यम से आपका दिनांक तीन सात बाईस को हस्ताक्षरित आवेदन प्रपत्र को इस कार्यालय को प्राप्त हुआ है। आपके द्वारा मांगी गई सूचना के आलोक में सूचित करना है कि अपर आयुक्त निःशक्तता बिहार पटना के कार्यालय का पत्रांक परिवाद संख्या इतना इतना दिनांक ग्यारह दो बाईस के आलोक में इस कार्यालय का ज्ञापांक इतना दिनांक दस आठ बाईस द्वारा अपर आयुक्त निःशक्तता बिहार पटना को जांच प्रतिवेदन उपलब्ध कराई गई है। अब यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि पत्रांक ग्यारह दो बाईस को ही उन्हें भेजा गया था, लेकिन उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। जब मेरे द्वारा माँ के नाम से एक RTI कब लगाई गई तो तीन सात को लगाई गई, तो वो कहते हैं कि आपकी कार्रवाई का प्रतिवेदन कब भेजा गया, दस आठ बाईस को अपर आयुक्त निःशक्तता को भेजा गया है। कहने का मतलब आप लोग देख लीजिए, यह लगभग छः माह का विलंब से इन्होंने उस पर कोई कार्रवाई नहीं की थी। जब एक एसपी साहब इतने बड़े पद पर होते हुए भी एक निःशक्तता आयुक्त के आदेश या निर्देश की अवहेलना करते हैं, तो अब आप लोग समझ लीजिए कि बिहार में भ्रष्टाचार कितना व्याप्त है। और जब इसकी जानकारी RTI के माध्यम से मांगी जाती है तो आवेदक को वांछित सूचना उपलब्ध न कराकर केवल यह सूचना उपलब्ध करा दी गई है कि आपका जांच प्रतिवेदन निःशक्तता आयुक्त को भेजा गया है, जबकि जो भी रिपोर्ट बना होना चाहिए या बना होगा उसकी संचिका की प्रमाणित छाया प्रति मैंने मांगा था RTI के माध्यम से, जिसे मुझे भी पुलिस अधीक्षक मधेपुरा को उसकी प्रति उपलब्ध करानी चाहिए और दैनिक रिपोर्ट की मैंने मांग की थी। ये लोग कुछ करते नहीं हैं सो समय, इसलिए दैनिक रिपोर्ट क्या देंगे, मनमानी ढंग से भ्रष्टाचार को दबाने का प्रयास करते हैं और अपने पद का दुरुपयोग कर बिहार में और अधिक भ्रष्टाचार होने में मदद कर रहे हैं। इन लोगों के खिलाफ अवश्य हम लोगों को लड़ना पड़ेगा, जिससे बिहार में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए। साथ साथ भारत में भी कई राज्यों में इस तरह की शिकायत मुझे कॉल कर दी जाती है। इस कारण हम जनता को जागरूक होकर, सतर्क होकर इसके खिलाफ RTI लगाएं और उसका उजागर करके सक्षम प्राधिकार के समक्ष उसकी शिकायत अवश्य करें, तभी भ्रष्टाचार खत्म हो सकता है। जय हिंद।